माननीय श्रीनिवास जी के आह्वान पर उत्तर प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष माननीय ओमवीर यादव जी के निर्देश पर जिस तरह से देश में बेरोजगारी बढ़ रही है, हमारे प्रधानमंत्री जी 2014 के पहले उन्होंने वादे किए थे लोगों जनता से, बेरोजगार युवाओं से कहा कि मैं सत्ता में आऊँगा, प्रधानमंत्री को बनूँगा तो हर साल दो करोड़ युवाओं को नौकरी दूँगा। आज उनका रोजगार देने का वादा तो बहुत दूर की बात है, लोगों को रोजगार उन्होंने छीन लिया। 45 साल के 45 साल की चरम सीमा पर बेरोजगारी इस समय है। जो अगर इस सरकार से रोजगार माँगता है उसके ऊपर लाठी डंडे बरसाए जाते हैं, उसको जेल में भेजा जाता है, मुकदमे लिखे जाते हैं। और देश के प्रधानमंत्री कोरोना के समय उन्होंने देश के सामने तमाम रोजगार पैदा करने के साधन बताए। उन्होंने कहा कि देसी कुत्ते पाल लीजिए, उन्होंने कहा कि आप ठेला लगा लीजिए, पान का, चाय की दुकान खोल लीजिए। आप बताइए कि क्या प्रधानमंत्री देश का, हम लोग अपने बच्चों का, गरीब आदमी, किसान आदमी पेट काट के पढ़ाता है बच्चों को, क्या चाय का दुकान या पंचर की दुकान या पकौड़े तलने के लिए उसको बच्चे पढ़ाएगा? देश का प्रधानमंत्री खुद कहता है। आप अग्निवीर में आप देख रहे हैं चार साल के लिए उन्होंने किया है। अब जब अमित शाह का लड़का फिर बीसीसीआई का सेक्रेटरी छह साल के लिए क्यों बन सकता है, उसको क्यों छह साल के लिए रखा गया?
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम निर्वाल सिंह यादव है, मैं जिला जिलाध्यक्ष युवा कांग्रेस हरदोई का हूँ।
हरदोई में टहलने निकले दंपत्ति हादसे का हुए शिकार, पति की दर्दनाक मौत, पत्नी का चल रहा इलाज। हरदोई के आवास विकास कॉलोनी निवासी अखिलेश पत्नी मधु के साथ टहलने निकले थे और वह लखनऊ चुंगी की तरफ जा रहे थे। रास्ते में सामने से आ रही अनियंत्रित बाइक ने उन्हें जोरदार टक्कर मार दी। चालक बाइक छोड़कर फरार हो गया। राहगीरों की सूचना पर पहुँची पुलिस ने दोनों पति पत्नी को अस्पताल भेजा, जहाँ पर परिजन पहुँच गए। डॉक्टरों ने हालत को नाजुक देखते हुए दोनों को लखनऊ रेफर कर दिया। बताते चलें कि पत्नी का वहाँ इलाज चल रहा है, लेकिन डॉक्टरों ने अखिलेश को मृत घोषित कर दिया है। घटना की सूचना मिलने के बाद परिवारीजनों में कोहराम मचा हुआ है। हरदोई के अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार ने बताया कि अखिलेश के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। पुलिस आवश्यक विधिक कार्रवाई कर रही है। हरदोई में टिप-टिप बारिश के बीच भी पुलिस की पैदल गश्त जारी। पुलिस अधीक्षक ने कहा, कानून व्यवस्था सुदृढ़ रखने की तैयारी। हरदोई के पुलिस अधीक्षक राजेश द्विवेदी ने बताया कि कानून व्यवस्था सुदृढ़ रखने के लिए पुलिस की लगातार पैदल गश्त जारी है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि लगातार आसमान से बारिश हो रही है, लेकिन उसके बावजूद भी पुलिस ने अपना क्रम नहीं बदला है। ऐसे में हरदोई के पुलिस अधीक्षक राजेश द्विवेदी ने बताया कि एक तो पैदल चलने से शरीर स्वस्थ और मन तंदुरुस्त रहता है और ऐसे में कानून व्यवस्था को सुदृढ़ रखने का भी जिम्मा पुलिस के ही कंधों पर है। इसी के चलते पुलिस की पैदल गश्त का सिलसिला लगातार जारी है। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि सिनेमा चौराहा समेत समस्त चौराहों के अलावा अलग अलग गलियों में पुलिस ने पैदल गश्त की है और यह पैदल गश्त का सिलसिला शासन की मंशा के अनुरूप आगे भी जारी रहेगा। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि लगातार पैदल गश्त करने से अपराधियों पर शिकंजा कसने में काफी आसानी हो रही है। हरदोई न्यायालय ने पत्नी को भरण पोषण भत्ता देने का दिया आदेश, साथ ही बेटी को भी देना होगा एक हजार रुपए प्रतिमाह। हरदोई में स्मृति शुक्ला ने न्यायालय में प्रतिवाद दायर कर बताया था कि उसका विवाह सीतापुर जनपद के महोली के मोहल्ला कैथी निवासी आशुतोष शुक्ला के साथ 21 जनवरी 2016 को हिंदू रीति रिवाज के अनुसार हुआ था। हरदोई के पुलिस अधीक्षक ने बताया कि यह पूरा मामला अदालत में चल रहा था, जिसको लेकर सिविल जज जूनियर डिवीजन एफटीसी वुमेन की जज वैशाली सिंह ने घरेलू हिंसा के मामले में फैसला सुनाया है। उन्होंने भरण पोषण के रूप में पत्नी को तीन हजार रुपये एवं पुत्री को एक हजार रुपये प्रतिमाह देने का आदेश पिता को दिया है। कानूनी रूप से अब पिता को पत्नी को तीन हजार रुपये और पुत्री को एक हजार रुपये प्रतिमाह देने पड़ेंगे। हरदोई मेला महोत्सव का सुहानी सर्दियों के बीच दिसंबर में होगा आयोजन। विभिन्न माध्यम से प्रतिभाओं को मिलेगा मंच। बहुप्रतीक्षित हरदोई मेला महोत्सव सन 2022 विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी बहुत धूमधाम से आयोजित होगा। हरदोई मेला महोत्सव का हरदोई वासियों को बेसब्री से इंतजार रहता है। इस वर्ष भी आयोजन दिसंबर माह में भव्य रूप से होगा, जिसमें विभिन्न प्रतियोगिताओं के साथ सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन होगा। शहर के नुमाइश मैदान में लगने वाले हरदोई मेला महोत्सव में जहां एक ओर रंगारंग कार्यक्रम जनमानस को लुभाएंगे, वहीं दूसरी ओर मेले में फूड कॉर्नर, झूले आदि का भी लोग लुत्फ उठाएंगे। हरदोई मेला के आयोजक रवि किशोर गुप्ता ने बताया कि हर वर्ष हरदोई मेला महोत्सव उत्तरोत्तर प्रगति कर रहा है। इस वर्ष यह आयोजन 12 दिवसीय होगा, जिसमें गायन प्रतियोगिता, प्राइमरी जूनियर व अन्य वर्ग के नृत्य प्रतियोगिताएं, प्राइमरी जूनियर के अलावा तमाम तरीके के mister and miss Hardoi kids ramp show, best couple show, best painting, best photographer, mister muscle man, cooking, चित्रकला तरीके के अन्य से अन्य प्रोग्राम प्रस्तुत किए जाएंगे। रवि किशोर गुप्ता ने बताया कि रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और यह रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन भरकर भी भेजे जा सकते हैं। हरदोई के मुख्य चिकित्सा अधिकारी की घरों में जल न इकट्ठा होने देने की अपील। डेंगू मलेरिया को लेकर स्वास्थ्य विभाग हुआ सतर्क। हरदोई के मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने बताया कि समस्त मोहल्ले के निवासियों को अपने घरों में बरसात या अन्य प्रकार के जल इकट्ठा न होने देने का सुझाव दिया जा रहा है और साथ ही अपील की जा रही है, प्रत्येक सप्ताह अपने घर के फ्रिज के पीछे की ट्रे, कूलर, गमलों, पानी की टंकियों, छतों पर और साथ ही कबाड़ और अन्य जल संग्रहित होने वाले पात्रों, टायरों, पशुओं, पक्षियों के पानी पीने के पात्रों एवं घर के आसपास के कबाड़, थर्माकोल, प्लास्टिक, नारियल के खोल एवं अन्य जल संग्रह करने वाले पात्रों आदि जिनमें मच्छर प्रजनन करते हैं और डेंगू, मलेरिया जैसी घातक बीमारियों का प्रसार करते हैं, ऐसी जगहों को साफ रखने की अपील स्वास्थ्य विभाग ने की है। बताते चलें कि जनपद में डेंगू, मलेरिया जैसी घातक बीमारियों को लेकर स्वास्थ्य महकमा और साथ ही नगर पालिका सतर्क हो गई है। बताते चलें कि यह भी अपील की गई है कि यथासंभव वह विशेषकर बच्चे पूरी आस्तीन के कपड़े पहने तथा सोते समय मच्छरदानी का प्रयोग अवश्य करें। इसके अतिरिक्त जनपद के प्रत्येक विकासखंड में दो साइटों पर फाइलेरिया रोगियों की पहचान हुई है। ब्लड सर्वे का कार्यक्रम इसको लेकर चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत रात्रि में फाइलेरिया रोगियों की जांच की जा रही है। अब तक कुल बयासी सौ तेईस लोगों के रक्त के नमूने एकत्रित किए जा चुके हैं। जन सामान्य से अपील की जाती है कि वह अपने अपने विकास खंडों की साइट पर पहुंचकर फाइलेरिया की जांच अवश्य करा लें। हरदोई के जिला अधिकारी ने कहा कि सभी को सतर्क रहने की जरूरत है। कसरावा के पास रोडवेज और कार में हुई जोरदार टक्कर, दुर्घटना की एसडीएम सदर स्वाति शुक्ला कर रही जांच। हरदोई की उप जिला अधिकारी सदर स्वाति शुक्ला ने बताया कि विकास नगर डिपो की बस संख्या यूपी पैंतीस टी इकहत्तर पैंसठ तथा स्विफ्ट डिजायर कार संख्या यूपी पचासी B D double zero zero तीन की बिलग्राम रोड ग्राम कसरावा के पास आमने सामने टक्कर हो गई थी, जिसमें कार चालक गंभीर रूप से घायल हो गया था, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है और उक्त दुर्घटना की जांच उनके द्वारा की जा रही है। उन्होंने बताया कि उन्हें दी गई जांच को लेकर के उपरोक्त के संबंध में यदि कोई भी व्यक्ति 20 सितंबर 2022 तक अपना साक्ष्य एवं बयान दर्ज कराना चाहता है तो वह दर्ज करा सकता है। पूरे मामले में आवश्यक विधिक कार्रवाई प्रचलित है। मामले में आवश्यक विधिक कार्रवाई की भी जा रही है। हरदोई में उद्योग की नई इकाई स्थापित करने के लिए करें ऑनलाइन आवेदन। उपायुक्त उद्योग सुनील कुमार त्रिपाठी ने दी जानकारी। हरदोई में उपायुक्त उद्योग सुनील कुमार त्रिपाठी ने बताया कि जनपद में नई इकाई स्थापित करने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं।
बताते चलें कि उपायुक्त उद्योग सुनील कुमार त्रिपाठी ने अवगत कराया है कि एक जनपद एक उत्पाद वित्त पोषण योजना के तहत नई इकाई स्थापित करने हेतु इच्छुक अभ्यर्थी सूक्ष्म, लघु एवं उद्यम तथा निर्यात प्रोत्साहन विभाग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन में आ रही किसी भी कठिनाई के निवारण के लिए उपायुक्त उद्योग कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि शासन की मंशा के अनुरूप बेरोजगार लोगों को उद्योगों से जोड़ने का क्रम जारी है और इसी के लिए ऑनलाइन आवेदन के जरिए पात्रों का चयन किया जाएगा, जिससे जनपद में नई इकाई स्थापित हो सके। हरदोई चिकित्सालय में सर्वाइकल कैंसर जागरूकता कार्यक्रम का हुआ आयोजन। विधिक स्वयं सेवक सुदीप कुमार ने दी जानकारी। उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण लखनऊ के निर्देश के अनुपालन में तथा माननीय जनपद न्यायाधीश अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकरण हरदोई राजकुमार सिंह के निर्देशन में आज जिला महिला चिकित्सालय में सर्वाइकल कैंसर जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें परा विधिक स्वयंसेवक सुदीप कुमार पांडे द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण व राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण की लाभकारी योजनाओं के बारे में लोगों को जानकारी दी गई। जिला महिला मुख्य चिकित्सा अधीक्षक द्वारा महिलाओं को सर्वाइकल कैंसर के संबंध में और उससे बचने के उपाय के संबंध में जानकारी दी गई। प्रभारी सचिव विधिक सेवा प्राधिकरण लाल बहादुर गौड़ द्वारा सर्वाइकल कैंसर के प्रति महिलाओं को जागरूक रहने और इसके बचाव के उपाय के विषय में चर्चा की गई तथा राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली व उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं के बारे में लोगों को विस्तृत जानकारी दी गई। इस अवसर पर जिला महिला मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर विनीता चतुर्वेदी, परा विधिक स्वयं सेविका सत्यभामा, सुषमा देवी व अन्य महिला चिकित्सक तथा आशा बहू आदि मौजूद रहीं। हरदोई की स्वर्ण जयंती सभागार में आंगनवाड़ी केंद्रों का हुआ लोकार्पण। विधायक सांडी प्रभास कुमार ने किया लोकार्पण। हरदोई की स्वर्ण जयंती सभागार में आयोजित आंगनवाड़ी केंद्रों का लोकार्पण एवं शिलान्यास कार्यक्रम में मुख्य अतिथि विधायक सांडी प्रभास कुमार ने आठ नवनिर्मित आंगनवाड़ी केंद्रों के शिलापटों का लोकार्पण बटन दबाकर किया। इस अवसर पर उपस्थित आंगनवाड़ी कार्यकर्तियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि स्वस्थ एवं शिक्षित बचपन देश का मजबूत भविष्य है, इसलिए आंगनवाड़ी की दोहरी जिम्मेदारी होती है कि आंगनवाड़ी केंद्रों पर आने वाले बच्चों का स्वास्थ्य का ध्यान रखने के साथ शिक्षित करने की भी जिम्मेदारी हो।
उन्होंने कहा कि जनपद में विगत कई वर्षों में कुपोषण के प्रति काफी प्रगति हुई है, जिसके लिए सभी आंगनवाड़ी प्रशंसा की पात्र हैं। विधायक ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ती से कहा कि मुख्यमंत्री की मंशा के अनुरूप अपने क्षेत्र की समस्त गर्भवती महिला, धात्री बालिकाओं एवं आंगनवाड़ी केंद्रों पर आने वाले बच्चों का नियमित वजन लेने के साथ स्वास्थ्य परीक्षण कराएं तथा पोषाहार का वितरण करें और बच्चों के अभिभावकों के संपर्क में रहकर बच्चों का खास ख्याल रखा जाए। यही नन्हे मुन्ने बच्चे देश का भविष्य हैं। कोतवाली देहात पुलिस ने बाईपास से एक अभियुक्त को किया गिरफ्तार। आरोपी के पास 10 लीटर अवैध शराब बरामद। हरदोई के अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार ने बताया कि हरदोई की कोतवाली देहात पुलिस के द्वारा अवैध शराब निर्माण के विरुद्ध लगातार कड़ी कार्रवाई की जा रही है और इसी के तहत कोतवाली देहात पुलिस के द्वारा एक अभियुक्त को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से 10 लीटर अवैध कच्ची जहरीली शराब बरामद की गई है। आरोपी को बाईपास से गिरफ्तार करने के बाद में जामा तलाशी के दौरान उसके पास से 10 लीटर अवैध शराब बरामद की गई है। आरोपी को गिरफ्तार कर आबकारी एक्ट में जेल भेज दिया गया है। हरियावां पुलिस ने कस्बे से एक महिला व पुरुष को किया गिरफ्तार। आरोपियों के कब्जे से 26 लीटर अवैध शराब बरामद। हरदोई के पुलिस अधीक्षक राजेश द्विवेदी ने बताया कि जनपद के समस्त थाना क्षेत्रों में अवैध शराब निर्माण के विरुद्ध सख्त कार्रवाई का सिलसिला जारी है और इसी के तहत थाना हरियावां पुलिस के द्वारा कस्बे से एक महिला व एक पुरुष को अवैध शराब बनाते व उन्हें बेचते हुए गिरफ्तार किया गया है। दोनों आरोपियों के कब्जे से कुल 26 लीटर अवैध कच्ची जहरीली शराब बरामद की गई है। दोनों आरोपियों पर आबकारी एक्ट के तहत मुकदमा पंजीकृत किया गया है और आरोपियों को अदालत के समक्ष प्रस्तुत करने के बाद उन्हें जेल भेजने की कार्रवाई की गई है।